नमस्कार दोस्तों, आप सभी के Study for UPSC PCS में स्वागत है। स्पर्धा पब्लिकेशन के Current अफेयर का bihar special जो Current है उसका अंतिम वीडियो है ये, है ना। और इस बुक से आप लोगों के सारे Current अफेयर के जितने MCQ हैं सब कंप्लीट मैंने करवा दिए। आज के वीडियो में 115 MCQ होंगे। अब इसके बाद बाकी क्या रह गया है, तो 10 सेट दिए हुए थे जिसमें से 4 सेट मैंने Current प्रैक्टिस के आप लोगों को करवा दिए हैं। 6 सेट जिसमें कुल 90 MCQ होंगे वो भी आपको मिल जाएंगे। ओके, तो एक वीडियो और लगेगा जिसमें इस पूरे बुक का एक एक MCQ हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। यकीन मानना Bpsc देने जा रहा हो, अगर आपका 21 सितंबर को एग्जाम होता है तो बिहार के लिए इस वीडियो को, इस स्पर्धा पब्लिकेशन के जितने MCQ मिले हैं इसको 2 से 3 बार देख लेना। bihar special में शायद ही आपके कोई क्वेश्चन गलत होंगे, है ना। तो इसको करके जाना। उसके बाद से नेशनल इंटरनेशनल के लिए तो है ही किताबें। पहला क्वेश्चन पर चलते हैं कि नाम घोषित एन एच पाँच सौ सत्ताईस ई राष्ट्रीय उच्च पथ कहाँ से कहाँ तक जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, रामनगर से समस्तीपुर तक। नव घोषित एन एच राष्ट्रीय उच्च पथ दरभंगा के रामनगर से प्रारंभ होकर समस्तीपुर जिला होते हुए रोसड़ा तक जाएगा, 2024 तक पूरा हो जाएगा। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार विदेशी पर्यटकों को भाने वाले राज्य में बिहार का कौन सा स्थान है, तो बिहार का 9th पोजीशन है। पूरे देश में 10 राज्यों में 9वां स्थान है बिहार का। आकांक्षी जिला कार्यक्रम के अंतर्गत किस जिले को विकास के आ, सभी क्षेत्रों में समग्र रूप से बेहतर कार्य करने के लिए बिहार में अव्वल स्थान प्राप्त हुआ है, तो इसको है खगड़िया। खगड़िया जिला को आकांक्षी जिला कार्यक्रम किसका है, तो ये नीति आयोग का है। इसमें इसको टॉप रैंक मिला है खगड़िया जिला को बिहार में। बिहार का कौन सा शहर या शहर क्लीन इंडिया में टॉप पर पहुंच गए हैं, कौन सा या कौन से, इसका आंसर जो है ई, कौन कौन से 3 शहर मुंगेर, पटना और सोनपुर क्लीन इंडिया में टॉप पर पहुंचे हैं। कौन कौन से, मुंगेर, पटना और सोनपुर, इन तीनों को। 1 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों मुंगेर ने दूसरे और पटना ने तीसरे पायदान पर है। गंगा की धारा के पास शहरों को साफ रखने में सोनपुर ने चौथे नंबर पर है। सोनपुर को 1 लाख से कम आबादी वाले शहरों में यह उपलब्धि हासिल हुई है। तो ये सभी शहर सफाई में टॉप कर रहे हैं, ये अच्छी बात है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 का परिणाम वाले श्रेणी में 1 लाख से कम आबादी वाले 43 शहरों में बिहार के कितने शहर हैं, तो 9 शहर हैं बिहार के। कहीं पर किसी MCQ के आंसर में आपको कुछ अलग दिखे तो आप मुझे ज़रूर बताना, मैं उसको करेक्ट करने की कोशिश करूंगा। गलत पढ़ के नहीं जाना चाहिए, उससे अच्छा है मत पढ़ो, समझ रहे हो ना। तो आप ज़रूर बताना, मैं करेक्ट ज़रूर करता हूँ। राज्य के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल बोध गया को आध्यात्मिक स्थलों के श्रेणी में देश में कौन सा स्थान मिला है, तो दूसरा स्थान मिला है, दूसरा। बिहार के किस जिले में आयरन अभ्रक का भंडार खोजने हेतु भूवैज्ञानिकों की टीम सर्वेक्षण करेगी, तो भागलपुर जिले में आयरन और अभ्रक का भंडार खोजा जाएगा।
कहाँ पर? तो बटेश्वर स्थान, कोसारी और जगन्नाथपुर के पहाड़ियों में, है ना, कासरी और जगन्नाथपुर के पहाड़ियों में। हाल ही भारत निर्वाचन आयोग ने बिहार की आबादी की लिस्ट जारी की है। ऐसे बिहार की जनसंख्या कितनी हो गई है? तो चौदह करोड़ इक्यानवे लाख इकतालीस हज़ार तीन सौ सैंतीस हो गई बिहार की जनसंख्या। हाल ही बिहार के किस धार्मिक स्थल को पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना में शामिल किया गया है? तो सीतामढ़ी को शामिल किया गया है, सीतामढ़ी को पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना में। हाल ही में केंद्र सरकार ने जाइडस कैडिला का टीका सर्वप्रथम किस राज्य को प्रदान किया है? तो बिहार को। और ये कोविड का नया टीका है जाइडस कैडिला। सुई रहित कोरोना की पहली वैक्सीन है, सुई रहित, इसमें सुई का जरूरत नहीं पड़ता है। बिहार विकास मिशन के द्वारा जारी जिलों की रैंकिंग में शहरों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? शहरों में नल जल देने के मामले में ये जहानाबाद जिला टॉप पर है। हाल ही में कौन सा न्यायालय यूट्यूब पर मुकदमों की सुनवाई करने वाला देश का पांचवा न्यायालय होगा? तो ये पटना उच्च न्यायालय है। हाल ही में जारी स्मार्ट सिटी रैंकिंग में बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर आया है? तो ये है भागलपुर जिला, पहले स्थान पर आया है स्मार्ट सिटी रैंकिंग में। इसे राष्ट्रीय स्तर पर तो बयालीसवां रैंक हासिल हुआ है। इस रैंकिंग में पटना का स्थान अस्सी है। हाल ही में बिहार के किस जिले में इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट डेटाबेस सेवा शुरू की गई है? तो चौदह का आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर दिया हुआ है ए, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा Nalanda. Integrated road accident data यहाँ पर इकट्ठा किया जाएगा कि हाँ कौन सी जगह पर ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं, कम एक्सीडेंट होते हैं, किस वजह से एक्सीडेंट होते हैं, इस ये चीज़ नालंदा में शुरू किया गया है। हाल ही में एक रिपोर्ट के अनुसार अटल पेंशन योजना का लाभ उठाने में बिहार का कौन सा स्थान है? तो बिहार का दूसरा स्थान है अटल पेंशन योजना का लाभ उठाने में। हाल ही में जारी मनरेगा राज्य स्तर पर बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? तो पूर्वी चंपारण। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ई श्रम पोर्टल में बिहार का स्थान कौन सा रहा? तो दूसरा स्थान रहा है ई श्रम पोर्टल में। हाल ही में जारी राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण N S N F H S five द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार बिहार का लिंगानुपात कितना है? तो एक हज़ार नब्बे है। फैमिली हेल्थ सर्वे जो प्रकाशित हुआ है इसमें एक हज़ार नब्बे बताएगा बिहार का लिंगानुपात। हाल ही में आपको ये बताना है कि 2011 के हिसाब से बिहार का लिंगानुपात कितना है। 2011 के हिसाब से बिहार का लिंगानुपात कितना है, ये तो अभी सर्वे आया है ना, 2011 के हिसाब से कितना है। हाल ही में जारी नेशनल कैरियर सर्विस पोर्टल के अनुसार किस राज्य के किशोर नौकरी मांगने में सबसे आगे हैं? तो बिहार के युवा ही नौकरी मांगने में सबसे ज़्यादा आगे हैं। हाल ही में जारी डेल्टा रैंकिंग में बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर आया है? तो खगड़िया आया है पहले स्थान पर। इक्कीस नंबर को जारी की गई थी आकांक्षी जिलों के रैंकिंग में। ऑपरेशन टोडरमल किससे संबंधित है? तो ये भूमि सुधार कार्यक्रम से संबंधित है, ऑपरेशन टोडरमल। और एग्जाम को डेट के लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं। इक्कीस तारीख को ही एग्जाम होगा, मैक्सिमम चांस है उसका, तो उसी हिसाब से पढ़ाई करो। लोक शिकायत निवारण के रैंकिंग में बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर आया है? तो रोहतास जिला प्रथम स्थान पर आया है। हाल ही में अटल पेंशन योजना के आवेदन और पंजीकरण में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर आया है? अटल पेंशन योजना में कौन सा राज्य है? तो बिहार है टॉप पर।
अगला है कि let's since let's inspire Bihar dot O R G यह किसके लिए लॉन्च किया गया है? तो ये उद्यमिता के विकास के लिए लॉन्च किया गया है। Let's let's inspire Bihar dot O R G एक वेबसाइट है, इसको लॉन्च किया गया है। Let's inspire Bihar dot O R G. Grih Darshan app किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसको बिहार सरकार ने लॉन्च किया है। कानून व्यवस्था को और बेहतर करने व ज़रूरत के समय लोगों की सहायता के लिए गृह विभाग ने गृह दर्शन ऐप को लॉन्च किया है। नीति आयोग द्वारा जारी health intel incremental progress report में बिहार का कौन सा स्थान रहा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर ए ग्यारहवां स्थान है। नीति आयोग द्वारा जारी health incremental progress report Bihar का ग्यारहवां पोजीशन है, एलेवेंथ। बिहार के हेल्थ इंडेक्स मामले में ओवरऑल प्रदर्शन में जीरो पॉइंट सात छः पॉइंट की प्रगति हुई है। इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बिक्री के में बिहार का कौन सा स्थान मिला है? चौथा, फोर्थ पोजीशन है बिहार का इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बिक्री में। और गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन में उत्तर प्रदेश पहले पर, दिल्ली और कर्नाटक के बाद बिहार का स्थान है। यूपी, दिल्ली, कर्नाटक, फिर बिहार। बिहार का कौन सा शहर E S eat smart city challenge में टॉप ट्वेंटी में शामिल है? ईट स्मार्ट में तो पटना शहर शामिल है। स्मार्ट सिटी मिशन और food safety and standard authority जो एफ एस ए आई है उसकी पहल में चलाया गया। इसमें बीस शहरों में पटना शहर भी आता है। जल जीवन हरियाली मिशन के तहत बिहार का कौन सा जिला हरियाली मामले बढ़ाने के मामले में शीर्ष पर है? देखो ग्रोथ के मामले में शीर्ष पर पूछ रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गया जिला है। हाल ही में राज्य के किस जिले के स्कूली छात्रों द्वारा बनाए गए एयर वाटर जनरेटर प्रोजेक्ट को भारत सरकार ने पेटेंट करवाया है? एयर वाटर जनरेटर प्रोजेक्ट को तो गया जिले का ये छात्र है जिसने बनाया था। तीन छात्रों द्वारा बनाए गए वाटर जनरेटर को पेटेंट मिला है। नीति आयोग ने इसे बाजार में लाने हेतु मंजूरी भी दे दी है। हाल ही में जारी स्वच्छता सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो डी तेरहवां स्थान मिला है। हाल ही में जारी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट के अनुसार अपराध के मामले में देश में बिहार का कौन सा स्थान है? तो पच्चीसवां स्थान है बिहार का, ट्वेंटी फिफ्थ। एनसीआरबी की रिपोर्ट है, वीबीआई। हाल ही में स्वच्छता सर्वेक्षण के लिए घोषित एक सौ इक्कीस वार्ड में से बिहार के कौन से जिले को बेस्ट सिटीजन फीडबैक अवार्ड मिला है? तो ये सुपौल जिला को बेस्ट सिटीजन फीडबैक अवार्ड मिला है। स्वच्छता सर्वेक्षण में होता क्या है ना, अलग अलग कैटेगरी में मिलता है। बेस्ट सिटीजन होता है, वेस्ट मैनेजमेंट में होता है, उसके बाद से फीडबैक पर होता है। इसी आधार पर बेस्ट सिटीजन फीडबैक सुपौल को सबसे अच्छा मिला है। बिहार के किस वैज्ञानिक और उनकी टीम ने बैक्टीरिया की पहचान करने वाली नई टेक्नोलॉजी का आविष्कार किया है? तो डॉक्टर उज्ज्वल वर्मा नाम है इनका। कर्नाटक के Manipal institute of technology professor doctor Ujjwal Verma ने इनकी खोज की है। नीति आयोग ने शिक्षा के क्षेत्र में बदलाव के लिहाजा से आकांक्षी बिहार के किन जिलों को शीर्ष पाँच में शामिल किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ई, आकांक्षी जिला कार्यक्रम जो है इसमें बिहार के किस किस जिला को शामिल किया गया है? तो मुजफ्फरपुर, औरंगाबाद, बांका और शेखपुरा को क्रमशः झारखंड के दुमका के बाद शीर्ष पाँच जिलों में रखा गया है। पहले स्थान पर झारखंड का दुमका है, दूसरे पर मुजफ्फरपुर, औरंगाबाद, बांका और शेखपुरा आते हैं ये सब। ओके, डिजिटल साक्षरता में बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो मधुबनी जिला डिजिटल साक्षरता में पहले स्थान पर है। आगे चलते हैं, बिहार में किस जिले का चूड़े चूड़ा नाश्ता के रूप में सभी जेलों में प्रबंधित किया जाएगा? तो ये पूर्णिया जिला का नाश्ता है चूड़ा, जो सभी जेलों में प्रबंधित होगा, मतलब बांटा जाएगा। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के तर्ज पर बिहार में केमिकल की पराली जलाई जाएगी? तो दिल्ली में केमिकल से पराली को जलाया जाएगा, ना कि धुआं करके, आग लगा के नहीं जलाया जाएगा, प्रदूषण होता है उससे। अगला है कि घर बैठे खेती के गुर सीखने के लिए कौन सा ऐप विकसित किया गया है? तो बिहान ऐप को लॉन्च किया गया है खेती के लिए, कृषि के लिए, है ना, बिहान ऐप, इसको ज़रूर ध्यान में रखना। रूरल मार्ट में जीविका दीदियों के द्वारा किन वस्तुओं की बिक्री की जाएगी? तो राशन की बिक्री की जाएगी। रूरल मार्ट खोला जाएगा। नीति आयोग द्वारा जारी जिला अस्पताल पर बनी रिपोर्ट में किस राज्य का प्रदर्शन सबसे खराब है? जिला अस्पताल सबसे ज़्यादा किस देश देश के किस राज्य में खराब है? तो अपने बिहार में ही सबसे ज़्यादा खराब अस्पताल है, समझ रहे हो ना। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? वहीं सबसे बेहतर स्थिति केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी की है, यहाँ एक लाख आबादी पर दो सौ बाईस बेड हैं। बिहार में कितना है? एक लाख की आबादी पर मात्र चौबीस बेड अवेलेबल है, समझ रहे हो तुम? नहीं, इससे भी बदतर स्थिति हमारी, ये तो देश की स्थिति है कि एक लाख आबादी पर चौबीस है, पूरे भारत का एवरेज। बिहार का कितना है? एक लाख आबादी पर मात्र छः बेड अवेलेबल है, एक लाख आबादी पर मात्र छः। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ओके, तो कितना है बिहार में? एक लाख आबादी पर छः बेड है मात्र। FSSAI food safety ranking में बिहार को कुल कितने स्कोर मिले हैं? तो इसका आंसर ए पैंतीस स्कोर मिला है बिहार को, थर्टी फाइव। और जबकि गुजरात पचहत्तर अंकों के साथ शीर्ष पर रहा है, बिहार सबसे नीचे था। गन्ने से बनने वाले गुड़ के उत्पादन को उद्योग का दर्जा देने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो बिहार ही है, जिसने गुड़ को उद्योग की संज्ञा दी है। इससे क्या होगा? बैंक से जो लोन वगैरह मिलते हैं ना उद्योगों को मदद के लिए, वो सब मिल सकेंगे इसको। अगला है कि centre for monitoring India economy ने जून 2021 के आंकड़ों के अनुसार बिहार में बेरोजगारी दर कितनी है? भयावह स्थिति है, तेरह पॉइंट आठ परसेंट है बिहार में बेरोजगारी दर, तेरह पॉइंट आठ परसेंट। बिहार में पाँच साल तक के कितने प्रतिशत बच्चों में कुपोषण के लक्षण मिले हैं? तो हमारे लिए शर्मिंदगी है, बाईस दशमलव जीरो नौ परसेंट कुपोषण के बच्चे मतलब इनमें मिले हैं लक्षण। सौ बच्चों में से बाईस बच्चे कुपोषित हैं, है ना, और सुशासन चल रहा है। हाल ही में जारी सी ए जी की रिपोर्ट के अनुसार, कैग की रिपोर्ट के अनुसार बिहार का मानव कार्य दिवस सृजन करने में कितना स्थान है? मानव कार्य दिवस का सृजन बिहार ने जो किया है उसमें पूरे देश भर में उसकी रैंकिंग कौन सी है? तो बी इक्कीसवां रैंक है, ट्वेंटी फर्स्ट रैंक है इसका बिहार का मानव दिवस सृजन करने में।
अगला है कि देश के कुल स्वर्ण अयस्क में बिहार का कितना प्रतिशत हिस्सा है? तो बी बयालीस परसेंट हिस्सा है, बयालीस परसेंट। देश के स्वर्ण अयस्क का सबसे बड़ा संसाधन बिहार राज्य में ही है। संसद में प्रस्तुत देश में सोने के संसाधनों पर राष्ट्रीय खनिज सूची डेटा से पता चलता है कि बिहार में दो सौ बाईस दशमलव आठ मिलियन टन स्वर्ण अयस्क संसाधन या देश के कुल स्वर्ण अयस्क संसाधन का बयालीस दशमलव दो एक परसेंट मिलने की संभावना है। इक्कीस दूनी बयालीस, याद रहेगा। और दो सौ बाईस दशमलव आठ मिलियन टन जरूर ध्यान में रखना, ये डेटा पूछेगा। जमुई जिला मिला है कुछ दिन पहले। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक दो हज़ार बीस इक्कीस के राष्ट्रीय रैंकिंग में बिहार का स्थान कौन सा है? बिहार का बाईसवां स्थान है। National institute ranking framework N I R F दो हज़ार इक्कीस के ओवरऑल कैटेगरी के ताज़ा रैंकिंग में किस संस्थान ने बिहार में प्रथम स्थान हासिल किया है? उनचास का आंसर हो जाएगा ए, आई I T Patna ने बिहार में सबसे अच्छा इंस्टीट्यूट का दर्जा हासिल किया है। ओवरऑल इसका रैंकिंग है देश भर में इक्यावन, इक्यावनवा रैंकिंग है इसका। इंजीनियरिंग कैटेगरी के रैंक में इक्कीसवां स्थान मिला है। आईआईटी पटना ने रिसर्च में पहली बार सैंतालीसवीं रैंक हासिल की है। एन I R F दो हज़ार इक्कीस में बिहार के किस संस्थान प्रबंधन श्रेणी में सौ शीर्ष सौ की सूची में स्थान हासिल किया है? अभी ही बताया मैंने। तो प्रबंधन सूची में तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त प्रबंधन संस्थान पटना ने, प्रबंधन है मैनेजमेंट में। अगले पर चलते हैं कि कुपोषण से बच्चों की स्थिति पर राष्ट्रीय फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट दो हज़ार बीस इक्कीस के अनुसार बिहार में किस जिले के बच्चे सबसे ज़्यादा नाटापन के शिकार हैं? नाटापन स्टंटिंग जिसको बोलते हैं, इसका आंसर हो जाएगा डी शेखपुरा। शेखपुरा के बच्चे में सबसे ज़्यादा नाटेपन की समस्या है। शिवहर के बच्चे सबसे अधिक दुबलेपन का, ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ इकोनॉमिक सर्वे में। इसके बाद रोहतास और औरंगाबाद के बच्चे दुबले हो रहे हैं। कुपोषण की वजह से शेखपुरा के बच्चे सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं, बांका दूसरे स्थान पर हैं। पटना प्राणी उद्यान गैंडों की संख्या के मामले में विश्व भर में किस स्थान पर है? तो दूसरे स्थान पर है गैंडों की संख्या के मामले में। पटना प्राणी उद्यान में गैंडों की संख्या बारह है। कितने हैं? बारह। अगला है प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर विवेक देबरॉय ने बुजुर्गों के जीवन की गुणवत्ता सूचकांक शीर्षक से रिपोर्ट जारी की। इसमें बिहार का कुल स्कोर कितना है? क्या रिपोर्ट का नाम है? बुजुर्गों के लिए जीवन गुणवत्ता। तो इसका आंसर है B fifty one point eight two score है बिहार का। पहले स्थान पर राजस्थान है, दूसरे पर महाराष्ट्र, तीसरे पर बिहार है। राष्ट्रीय संपार्श्विक प्रबंधन सेवा लिमिटेड ने बिहार के किन दो जिलों में भारत के पहले चावल के साइलो गोदाम के निर्माण हेतु पायलट परियोजना की शुरुआत की है? तो कैमूर और बक्सर में बनाया जा रहा है, साइलो गोदाम बनाया जा रहा है। किसके लिए? तो अभी पढ़ा मैंने, चावल के लिए बनाया जा रहा है। इसको ज़रूर ध्यान में रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कहाँ पर? कैमूर और बक्सर में। भारत में चावल का पहला साइलो गोदाम बक्सर जिले के इढ़ानी प्रखंड के बेरी और कैमूर जिले के मोहनिया के यहाँ पर बनाया जा रहा है। बस यही था, और इसकी क्षमता तो देख ही रहो, बहुत ज़्यादा है, बारह हज़ार पाँच सौ मीट्रिक टन है। और इन दोनों स्थानों पर गेहूं का भी सैंतीस हज़ार सात सौ मीट्रिक टन वाला साइलो गोदाम बनेगा। साइलो गोदाम स्टील का बना होता है, यही होता है मेन। क्या होता है इसमें खराब नहीं होता। साइलो गोदाम किसका बना होता है? स्टील का।
भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर चिनूक में आई तकनीकी खराबी के बाद बक्सर में इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। इसको पहली बार भारतीय वायुसेना में किस वर्ष शामिल किया गया था? तो 2019 में चिनूक को शामिल किया गया, उन्नीस ईस्वी में। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि नेशनल मोनिटाइजेशन पाइपलाइन के तहत बिहार के किस एयरपोर्ट को साल 2023 में निजी हाथों में सौंप दिया जाएगा? तो पटना एयरपोर्ट को निजी हाथों में सौंप दिया जाएगा। मोनिटाइजेशन प्रोग्राम क्या है कि देश की जो संपत्ति है उसको निजी हाथों में सौंप दो और पैसा कमा लो, यही है। भारतमाला दो के तहत बिहार में पहली बार एक्सप्रेस रिस्ट्रिक्टेड एक्सप्रेसवे का निर्माण, एक्सेस रिस्ट्रिक्टेड एक्सप्रेसवे का निर्माण पटना से किस शहर के बीच किया जाएगा? मतलब ऐसा एक्सप्रेसवे जिसमें आप एक ही जगह से प्रवेश कर सकते हो, लिमिटेड इसमें प्रवेश होता है, निकासी भी लिमिटेड होता है। ऐसा नहीं होता है कि यहाँ से गाय लेके गए उस तरह से उतर गए, जैसे एनएच पर होता है। एक्सप्रेसवे इसी को कहा जाता है। तो ये कहाँ से क्या बोला है कि पटना से किस शहर के बीच बनाया जा रहा है? तो पटना से कोलकाता के बीच बनाया जा रहा है। पटना के बख्तियारपुर से बिहार शरीफ, शेखपुरा, सिकंदरा, खेरा, सोनू, चकई, ये सब जगहों से देवघर, दुर्गापुर, बनागाठा के रास्ते कोलकाता तक जाएगी। 470 किलोमीटर लंबी होगी। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व को वैश्विक रूप से स्वीकृत सी ए टी एस संरक्षण आश्वासित बाघ मानक की सूची में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ है। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व को चौदहवां स्थान मिला है। आगे बढ़ते हैं। ई संबंधन पोर्टल जिसका शुभारंभ हाल ही में किया गया था का संबंध किस क्षेत्र से है? तो शिक्षा से संबंधित है ई संबंधन पोर्टल। और इसकी स्वीकृति क्या है? इसमें निजी माध्यमिक विद्यालयों के आईसीएसई और सीबीएसई बोर्ड से संबद्धता के लिए शिक्षा विभाग अनापत्ति पत्र जारी करता है। इसकी स्वीकृति एनओसी निर्गत करने की प्रक्रिया को सुविधाजनक, पारदर्शी और आसान बनाने के उद्देश्य से ऑनलाइन की शुरुआत की गई है। समझ रहे हो ना क्या था मुख्य रूप से ई संबंधन पोर्टल? तो सर्टिफिकेट जो जारी करती है ना, जो विद्यालयों को, जो सीबीएसई बोर्ड से या आईसीएसई बोर्ड से एफिलिएटेड गए, उन्हीं को लेकर बस एनओसी देना है और कुछ नहीं है इसमें। ओके, और कुछ भी नहीं है। अगला है कि इंडिया टुडे द्वारा हाल ही में जारी की गई रैंकिंग में बिहार का कौन सा कॉलेज विज्ञान और कला के श्रेणी में पूर्वोत्तर भारत दूसरे स्थान पर आया है? तो यह वुमेन्स कॉलेज पटना है, जो पूर्वोत्तर भारत में दूसरे स्थान पर है। पटना वुमेन्स कॉलेज पटना इकतीसवें स्थान पर है और भारत में दूसरे स्थान पर है। क्या बोला कि इंडिया टुडे जारी में बिहार का वीमेंस कॉलेज पटना विज्ञान कला श्रेणी पूर्वोत्तर भारत में दूसरे स्थान पर आया है। पूरे भारत में इसका थर्टी वन रैंक है। पटना वुमेन कॉलेज का पूरे भारत में इकतीसवां रैंक है। बिहार के तीसरी चित्रकला भोजपुरी पेंटिंग पर आधारित कॉरिडोर की शुरुआत किस रेलवे स्टेशन से की गई है? तो आरा जंक्शन से शुरू किया गया भोजपुरी पेंटिंग। भोजपुरी पेंटिंग कौन कौन से हैं बिहार में? मिथिला पेंटिंग है, मंजूषा है, भोजपुरी भी आ गया, पटना कलम भी है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा हाल ही में कराए गए सर्वे के अनुसार कोसी नदी में कितनी डॉल्फिन पाई गई है? तो एक सौ चौरानवे, एक सौ चौरानवे डॉल्फिन पाई गई है। वित्त वर्ष बीस इक्कीस में पूरे भारत में मशरूम उत्पादन में बिहार की रैंक क्या है? तो तीसरा रैंक है बिहार का।
पहले स्थान पर उड़ीसा, दूसरे पर महाराष्ट्र और बस तीसरे पर हम ही हैं। आगे बढ़ते हैं। नीति आयोग के एसडीजी इंडिया इंडेक्स और डैशबोर्ड दो हज़ार बीस इक्कीस में बिहार को किस श्रेणी में रखा गया है? एसडीजी इंडेक्स में पूछ रहा है, परफॉर्मर की श्रेणी में रखा गया है, है ना। इसमें अचीवर होता है, फ्रंट रनर होता है, उसका से परफॉर्मर होता है, है ना। तो हमें परफॉर्मर के रैंक में रखा गया है, बस यही है। बिहार का स्कोर 52 है। यह सूचकांक भारत में संयुक्त राष्ट्र के सहयोग से विकसित किया जाता है। भारत का स्कोर कितना है? नीति आयोग द्वारा एसडीजी की रैंकिंग जो होती है बावनवा है। नीति आयोग के एसडीजी इंडिया इंडेक्स और डैशबोर्ड बीस इक्कीस के अनुसार बिहार के स्कोर में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो बिहार के स्कोर में सबसे ज़्यादा योगदान है स्वच्छ जल और स्वच्छता का। इसमें बिहार को इक्यानवे स्कोर मिला है। दूसरे स्थान पर सस्ती और विश्वसनीय टिकाऊ आधुनिक ऊर्जा का रहा है। ओके, बाकी इसको पढ़ लेना आप लोग, पीडीएफ मिल जाएगा आपको। भारत में पर्यावरण की स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के अनुसार 2030 तक सतत विकास लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सत्रह एसडीजी में से बिहार कितने में पीछे है? तो सत्रह में से सात में बिहार पीछे चल रहा है अभी भी। रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंकिंग पिछले वर्ष 115 थी, जो 117 हो गई है। बहुत सुंदर। झारखंड और बिहार 2030 तक एसडीजी को पूरा करने के लिए सबसे कम तैयार हैं। समझ रहे हो, झारखंड और बिहार सबसे पीछे हैं। कैमूर पहाड़ी वन्य जीव आश्रयणी से लेकर पलामू टाइगर रिजर्व तक के इलाके को जोड़कर टाइगर कॉरिडोर बनाने का कार्य शुरू हो गया। इस कॉरिडोर और किस टाइगर रिजर्व को शामिल किया गया है? तो इसमें शामिल किया गया, इसका आंसर ई दिया हुआ है। ई में यानी कि कौन कौन से, कैमूर पहाड़ी वन्य आश्रयणी से लेकर पलामू टाइगर रिजर्व तक के इलाकों को जोड़कर टाइगर कॉरिडोर बनाने का कार्य शुरू किया गया है। इसमें Bandhavgarh tiger reserve, Sanjay Dubri tiger reserve और मध्य प्रदेश के संजय डुबरी टाइगर रिजर्व में कैमूर पहाड़ी वन्यजीव आश्रयणी से क्षेत्र जुड़ता है। इन दोनों को ही जोड़ा गया है। तो कौन कौन सा, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व और संजय दुबरी जो टाइगर रिजर्व है, इन दोनों को जोड़ा गया है। टाइगर कॉरिडोर बनाया जा रहा है। ओके, कैमूर पहाड़ी के पास से शुरू होगा। नीति आयोग, अगला है कि नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास सूचकांक बीस इक्कीस की रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं पर होने वाले अपराध के मामले में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो बिहार का तीसवां स्थान है इसमें बिहार का। उनतीस राज्यों में केंद्र शासित प्रदेशों में बिहार का तीसवां स्थान रहा है। असम में यह सबसे अधिक है, दिल्ली में दूसरे स्थान पर महिलाओं पर हुए अपराध के मामले में है। ओके, असम में सबसे ज़्यादा, फिर दिल्ली का। दूसरी चीज़ ये भी है कि रिपोर्ट कितने अपराध होते हैं बिहार में। एनसीआरबी रिपोर्ट अपराधों को दर्ज करता है। रिपोर्ट होने पर अगर वो दर्ज नहीं हुआ तो उस अपराध को एनसीआरबी नहीं काउंट कर पाती है। दिल्ली की संख्या इसलिए ज़्यादा रहती है क्योंकि यहाँ पर अपराध सबसे ज़्यादा रिपोर्ट किए जाते हैं। ऑनलाइन भी आप एफआईआर करवा सकते हो, है ना। नीति आयोग के एसडीजी इंडिया इंडेक्स और डैशबोर्ड बीस इक्कीस में बिहार का स्कोर क्या है? बावनवा स्कोर है बिहार का, फिफ्टी टू। भारत के राज्यों में बिहार का अट्ठाईसवां स्थान है। नीति आयोग के इंडिया इंडेक्स और डैशबोर्ड बीस इक्कीस में बिहार का स्कोर बावन है और रैंकिंग अट्ठाईस है। एसडीजी इंडिया इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस के अनुसार बिहार में सड़क दुर्घटना मृत्यु दर प्रति एक लाख की आबादी पर कितनी है? तो छः है मृत्यु दर।
S D G India index दो हज़ार इक्कीस के अनुसार बिहार में सड़क दुर्घटना में एक लाख आबादी पर छः लोगों का मृत्यु दर है, और सही था इसमें तो। S D G India index दो हज़ार इक्कीस के अनुसार बिहार में प्रति एक लाख आबादी पर आत्महत्या की दर कितनी है? तो जीरो दशमलव पाँच है। सोलह से बाईस मई दो हज़ार इक्कीस के बीच यात्रियों की आवाजाही में दरभंगा एयरपोर्ट ने कोलकाता रीजन में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो तीसरा स्थान प्राप्त किया कोलकाता रीजन में। एयरपोर्ट ने ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर, छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर को भी पीछे छोड़ दिया है। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर और रायपुर से भी ज़्यादा सवारी दरभंगा एयरपोर्ट से आए गए हैं, समझ रहे हो ना। अर्थात पहले स्थान पर कोलकाता है, कोलकाता जो जोन है उसमें, दूसरे स्थान पर पटना और तीसरे स्थान पर दरभंगा रहा है एयरपोर्ट में। बिहार के किस उत्पाद को हाल ही में पादप स्वच्छता प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है? तो शाही लीची है, इसको प्रदान किया गया है। अब तो मखान को भी मिल गया है। राष्ट्रीय जलवायु भेद्यता आकलन समिति द्वारा इक्कीस में उल्लेखित भेद्यता सूचकांक बिहार की रैंक क्या है? तो बिहार का छठा रैंक है। बिहार कितनी पंचायती राज संस्थानों का चयन राष्ट्रीय पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के लिए किया गया? तो बारह संस्थानों का चयन किया गया राष्ट्रीय पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के लिए पंचायती राज संस्थानों का। राष्ट्रीय जलवायु भेद्यता आकलन रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस में उल्लेखित भारत के सर्वाधिक पचास भेद्य जिलों में बिहार का कौन सा जिला शीर्ष पर है? जलवायु भेद्यता मतलब जलवायु के हिसाब से बहुत ही सेंसिटिव है वो जिला, तो कौन सा जिला टॉप पर है? तो कटिहार जिला है, जो जलवायु के मामले में सबसे ज़्यादा सेंसिटिव है। बिहार के कुल पंद्रह जिले भारत के सर्वाधिक इक्यावन वल्नरेबल जिलों में शामिल हैं, जिसमें चौदह जिले टॉप पचास में और इक्यावन में रैंक पर बक्सर है। अगला है कि और टॉप तीन, टॉप दस में भी तीन जिले हैं, कटिहार, अररिया और किशनगंज हैं, जो सेंसिटिव हैं इकोलॉजिकल चेंज को लेकर। पर्यावरण अगर बदलेगा, इन्वायरमेंट बदलेगा, तो इन जिलों पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। भारत में इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन करने वाला बिहार का देश का कौन सा राज्य या केंद्रशासित प्रदेश बन गया है? भारत है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, तीसरा। जो बिहार है वो तीसरा ऐसा बन गया है राज्य जिसने इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन शुरू किया दिया है। बस यही है। पच्चीस इलेक्ट्रिक बसें सड़क पर उतारी गई हैं। इनमें पूर्व, इससे पूर्व देश में केवल दिल्ली और केरल में इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन हो रहा था। भू अभिलेखों के डिजिटलाइजेशन और आधुनिकीकरण का मूल्यांकन करने वाली राष्ट्रीय agency National Council of Applied Economic Research द्वारा बिहार को कौन सी रैंक दी गई है? तो बिहार को पहला रैंक दिया गया है भू अभिलेख के डिजिटलाइजेशन में। भूमि के रिकॉर्ड को डिजिटल करने में हमारा पहला स्थान है, इसको जरूर ध्यान में रखना। दूसरे स्थान पर केरल है, तीसरे स्थान पर त्रिपुरा। ओके, अगला है कि बिहार का कौन सा एयरपोर्ट ग्राहक संतुष्टि सर्वे सूचकांक 2020 में पूरे भारत में तीसरे स्थान पर है? तो ये गया एयरपोर्ट है, जिसने ग्राहक संतुष्टि में थर्ड रैंक हासिल किया है। अस्सी नंबर क्वेश्चन में पहुंच गए हम लोग। जनवरी दो हज़ार इक्कीस में जारी आकांक्षी जिलों की सूची में बिहार का कौन सा जिला भारत में पहले स्थान पर आया है? तो नवादा जिला है जो भारत में पहले स्थान पर आया है। इथेनॉल प्रमोशन नीति बनाने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बना है? तो पहला राज्य है जो इथेनॉल प्रमोशन नीति को बनाया है। नीति आयोग द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में बिहार का स्कोर क्या है? तो बिहार का स्कोर है चौदह दशमलव चार आठ।
83 नंबर क्वेश्चन है कि भारत में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध की उपलब्धता में बिहार का कौन सा स्थान है? दूध की उपलब्धता में पूछ रहा है आपसे, इसका आंसर है बी, नौवां स्थान है। और जो आ, हम लोग इम्तियाज़ अहमद की बुक से हम लोग ज्योग्राफी कर रहे थे MCQ, वो भी मैंने अधूरा नहीं छोड़ा है, उसको मैं कंप्लीट करवाऊंगा। एक से दो वीडियो लगेगा वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, अगला है कि और कितना है, तो बिहार में प्रतिदिन प्रति व्यक्ति 400 ग्राम दूध की उपलब्धता है, इसको जरूर ध्यान में रखना। 400 ग्राम, 400 ग्राम। अब पूरे भारत स्तर पर कितना है? 407 ग्राम प्रति पर्सन है, है ना, पर पर्सन है प्रतिदिन। ये बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। हमारी आबादी कितनी है? 130 करोड़ से ज़्यादा है, उसमें भी अगर हम इतना दूध उपलब्ध करवा पा रहे हैं तो समझो दूध का उत्पादन कितना ज़्यादा होगा। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट ने पूरे देश में महिला पुलिसकर्मियों के प्रतिशत में बिहार को पहला स्थान दिया है। यह रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? इंडिया जस्टिस रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? ये रिपोर्ट जो है ना, ये टाटा ट्रस्ट जो है वो प्रकाशित करती है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट। इसमें देश में कानून व्यवस्था, न्यायिक प्रणाली किस राज्य में कैसा काम कर रहा है, इससे संबंधित बातें की जाती है। ओके, और बिहार में महिला पुलिस जो अनुपात है ना वो सबसे अच्छा है। महिलाओं की पुलिस की संख्या में बिहार नंबर वन पर है देश में। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार बिहार राज्य का हरित वातावरण कितना प्रतिशत हो गया है? तो बी पंद्रह परसेंट के आसपास। झारखंड बंटवारे के बाद बिहार का हरित आवरण नौ परसेंट रह गया था। 2012 में बिहार में हरियाली मिशन की शुरुआत की गई थी। ओके, हरित आवरण बिहार में वातावरण बढ़कर करीब में पंद्रह परसेंट हो गया है। राज्य पक्षी महोत्सव कलरव का आयोजन किसके सहयोग से किया गया है? तो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी। आपको पता होगा ये जो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी है ये पर्यावरण से जुड़ा हुआ, पक्षियों के संरक्षण से जुड़ा हुआ, ये देश की सबसे पुरानी सोसाइटी है। आज़ादी से भी पहले 1917 या 18 के आसपास, देखना एक बार सर्च करके, इसका गठन हुआ था बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी का। ओके, और ये कहाँ पर हुआ है? तो कलरव तो जमुई के नागी नकटी पक्षी पक्षी अभ्यारण्य में 15-17 जनवरी 2021 को मनाया गया था। डगमारा जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थापित की जा रही है? तो ये आपको पता है ये कोसी नदी पर स्थापित की जा रही है जल विद्युत परियोजना। और ये किस जिले में है? तो ये सुपौल जिले में है। 130 मेगावाट की जल विद्युत परियोजना स्थापित की जा रही है। इस परियोजना के पूरा होने पर बिहार का सबसे बड़ा जल विद्युत संयंत्र होगा ये। पटना किस अस्पताल कोविड नाइन्टीन संक्रमण के दूसरे दौर में कोविड डेडिकेटेड अस्पताल घोषित किया गया था? तो आईजीआईएमएस पटना को घोषित किया गया था। नीति आयोग के school education quality index report में बिहार किस स्थान पर है? तो बिहार ग्यारहवें स्थान पर है स्कूल एजुकेशन क्वालिटी रिपोर्ट में। नीति आयोग जारी करता है। आपसे ये भी पूछ सकता है स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स कौन जारी करता है? तो नीति आयोग। निम्नलिखित में से किसे गृह परिषद द्वारा पाँच स्टार रेटिंग दी गई है गृह परिषद के द्वारा? तो नब्बे के आंसर यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग। इसका आंसर दिया हुआ है डी, यानी कि नालंदा विश्वविद्यालय जो है इसको पाँच स्टार की रेटिंग दी गई है गृह परिषद के द्वारा। आपको पता है नालंदा विश्वविद्यालय को फिर से शुरू किया गया है, उसमें बहुत सारे धर्म और दर्शन की पढ़ाई को फिर से शुरू किया गया है।
पूर्व मध्य रेलवे ने किस सोशल मीडिया साइट पर ट्रेन की जानकारी देनी शुरू कर दी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ई। पूर्व मध्य रेलवे ने दो सोशल साइट यानी कि फेसबुक और ट्विटर पर ट्रेन की जानकारी देनी शुरू कर दी है। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में बिहार का निम्नलिखित में से कौन सा शहर शीर्ष 20 में शामिल है? जिसमें दिया हुआ है ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से ज़्यादा। 2020 में बिहार शरीफ 28वें स्थान पर है, भागलपुर 30वें स्थान पर है, पटना 33वें स्थान पर है, मुजफ्फरपुर 62वें स्थान पर है, अतः विकल्प ई होगा। तो टॉप 20 में हमारा कोई भी शहर नहीं शामिल है। ओके, और ये ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स जो है ये अपने देश के भीतर का है। अगर पूरी दुनिया की बात करें जो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी की जाती है तो उसमें ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है, वो टॉप पर आती है। अब भारत में सबसे अच्छा रहने योग्य शहर में बेंगलोर आता है, है ना। अगला है कि हाल ही में बिहार के किस उत्पाद को अब डाकघर के माध्यम से उपलब्ध करवाया जाएगा? तो बी मखाना उत्पाद है जिसको डाकघर के माध्यम से आप मंगा सकते हैं। हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो अंतिम स्थान प्राप्त हुआ है, अंतिम। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स कौन जारी करता है? तो नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है। इस इंडेक्स में कर्नाटक ने बयालीस दशमलव पाँच स्कोर हासिल कर पहला स्थान प्राप्त किया। महाराष्ट्र अड़तीस अंक के साथ दूसरे स्थान पर रहा। देखो कर्नाटक और महाराष्ट्र में कितना ज़्यादा अंतर है, बयालीस और अड़तीस का अंतर है। उसके बाद तमिलनाडु सैंतीस दशमलव नौ एक अंक के साथ तीसरे स्थान पर रहा। इनो, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में नीति आयोग जारी करता है ये। खेतों में पराली जलाने, जलाने वाले किसानों को राज्य की संबंधित योजनाओं से कितने वर्षों तक निष्कासित करने या आर्थिक जुर्माना करने की घोषणा की गई है? खेत में अगर किसान पराली जलाएंगे तो उनको सजा दिया जा सकता है, तो तीन साल तक उनको राज्य सरकार से संबंधित योजनाएं नहीं मिलेंगी। और ये अच्छी चीज़ है। देखो कभी-कभी कुछ चीज़ें फोर्सफुली भी करना पड़ता है राज्य सरकार को, लोगों का जीना मुहाल हो जाता है ठंड के मौसम। अभी तो शुरू ही हो जाएगा दिवाली के बाद। किस कंपनी द्वारा बरौनी में खाद का कारखाना स्थापित किया जा रहा है जिसके फलस्वरूप प्रतिवर्ष बारह दशमलव सात लाख मीट्रिक टन यूरिया का उत्पादन होगा? तो Hindustan fertiliser and chemical limited जो है ये बरौनी में उर्वरक का कारखाना लगा रही है। बिहार इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार किस वर्ष तक बिहार 100% साक्षरता प्राप्त कर लेगा? 100% साक्षरता कब तक प्राप्त कर लेगा? 2030 तक का लक्ष्य रखा गया है बिहार सरकार के द्वारा कि हम 2030 तक 100% साक्षरता प्राप्त कर लेंगे। अभी हमारा टोटल कितना है? तो पुरुषों में इकहत्तर परसेंट के आसपास में पॉइंट में कुछ है, महिलाओं में इक्यावन परसेंट है। देश में सबसे कम साक्षरता के मामले में हम ही हैं, सबसे नीचे है हमारा रैंक। बिहार के किस पान का ब्रिटेन और अमेरिका सहित अरब देशों में निर्यात किया गया है? तो मगही पान है जिसका निर्यात किया जा रहा है बाहर के देशों में, इसको जीआई टैग मिला है। हाल ही में संपूर्ण क्रांति दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया जाता है पाँच जून को। पाँच जून को। पाँच जून के एक और दिवस वर्ल्ड लेवल पर मनाया जाता है, कौन सा मनाया जाता है ये आपको बताना है। पाँच जून को मनाया गया है संपूर्ण क्रांति दिवस।
हाल ही में किसने सौ दशमलव एक छः प्रतिशत पी एल एफ के साथ इकतीस दशमलव सात तीन मिलियन यूनिट बिजली का उत्पादन कर एक रिकॉर्ड बनाया है? तो ये है एन टी पी सी बाढ़ ने। बाढ़ में जो एन टी पी सी है, national thermal power plant corporation जो है, ये इसने बनाया, इसने उत्पादन किया है इतना ज़्यादा बिजली का। हाल ही में बिहार में कोरोना संक्रमितों में कौन सी खतरनाक बीमारी पाई गई जो आंखों को बुरी तरह से प्रभावित कर रही है? पिछले साल का क्वेश्चन है, तो ब्लैक फंगस, और ये पूछ सकता है आपसे अभी भी। हाल ही में जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार सबसे प्रदूषित शहरों में पटना का स्थान कौन सा है? तो बत्तीसवां स्थान है, थर्टी टू। जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार 106 देशों के पीएम 2.5 डेटा पर आधारित है। दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर चीन का झिंजियांग था, उसके बाद नौ शहर भारत के हैं। दूसरा सबसे प्रदूषित शहर गाजियाबाद है, इसे पटना का स्थान बत्तीसवां है। बिहार के सभी इंजीनियरिंग मेडिकल कॉलेज में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित करने की घोषणा की गई है? तो तैंतीस परसेंट सीटें जो होंगी वो महिला छात्राओं के लिए आरक्षित होंगी। बिहार सरकार द्वारा प्रखंड स्तर पर प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए कितने प्रतिशत अनुदान देने की घोषणा की अनुशंसा की गई है? प्रखंड स्तर पर, ब्लॉक लेवल पर प्रदूषण जांच के लिए केंद्र खोले जाएंगे। तो इसके लिए कितना अनुदान देगी बिहार सरकार? तो पचास परसेंट का अनुदान देगी। अंतर्राष्ट्रीय मैथिली परिषद का अट्ठाईसवां स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो बीस जून को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय मैथिली परिषद का। इस परिषद की स्थापना बीस जून उन्नीस सौ तिरानवे को रांची के मेकॉन ऑडिटोरियम में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय मैथिली सम्मेलन में हुई थी। हाल ही में वैशाख पूर्णिमा पर भगवान बुद्ध की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो दो हज़ार पाँच सौ पैंसठवीं जयंती मनाई गई है भगवान बुद्ध की वैशाख पूर्णिमा के दिन। बिहार कृषि विश्वविद्यालय द्वारा आम की कौन सी नई प्रजाति तैयार की गई है? तो सबौर मैंगो टू को तैयार किया गया है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, और पता ही है बाकी तो इसमें क्या पढ़ूँ मैं। हाल ही में बिहार में बने इथेनॉल कुकिंग स्टोव का सफल ट्रायल किया गया है। इस कुकिंग स्टोव को क्या नाम दिया गया है? इसको दिया गया है लैपिस फ्लेम। इसको क्या नाम दिया गया है? इथेनॉल कुकिंग स्टोव है, कुकिंग स्टोव है जो इथेनॉल से चल सकता है। तो बस यही था इसमें। बिहार महिलाओं को थानेदार से लेकर एसडीएम तक की पोस्टिंग में कितने प्रतिशत भागीदारी देने का फैसला लिया गया है? तो पैंतीस परसेंट जो होगा थानेदार से एसडीएम तक बनाने में उनको वरीयता दी जाएगी। बस आपको क्वालिफाई करना है जो महिला कैंडिडेट देख रहे हैं, है ना, उसके बाद आपको सुविधाएं देती हैं बिहार सरकार, ये सच है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट दो हज़ार बीस के अनुसार महिला पुलिसकर्मियों की संख्या बल में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो बिहार का पहला स्थान है। हाल ही में किस तिथि को किसान आंदोलन के प्रणेता स्वामी सहजानंद सरस्वती की पुण्यतिथि मनाई गई है? तो छब्बीस जून को मनाई गई है इनकी पुण्यतिथि, छब्बीस जून। एक सौ बारह पर चलते हैं कि हाल ही में बिहार राज्य पंचायत अधिनियम दो हज़ार छह की कौन सी धारा में संशोधन किया गया है? तो यहाँ पर चौदह हज़ार उनचालीस छियासठ लिख दिया है। सोलह जून से बिहार में ग्राम पंचायत से लेकर पंचायत समिति और जिला परिषद में कामकाज परामर्श समिति के माध्यम से चल रहा है। नए अध्यादेश के अनुसार पंचायत परामर्श समिति के निर्वाचन मुखिया ही इसके प्रमुख होंगे। आपको यही याद रखना है, पता नहीं यहाँ पर क्या लिख दिया है। ओके, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय स्तर पर कोरोना टीकाकरण अभियान में वर्तमान में पटना दसवें स्थान से खिसक कर किस स्थान पर आ गया, ये अब नहीं याद रखना है, अब तो ये सब चीज़ बाद की बातें हो गई। इसका सी था, आठवां स्थान था, इसको मत याद रखना, आगे बढ़ते हैं। India Today group MDR best college सर्वेक्षण द्वारा इक्कीस में बिहार के प्रतिष्ठित एएन कॉलेज पटना ने विज्ञान संकाय के अवरो ओवरऑल रैंकिंग में देश में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? जो एएन कॉलेज पटना है वो विज्ञान में देश में ओवरऑल रैंकिंग उसका कौन सा है? तो थर्टी सेवेंथ रैंक है उसका, एएन कॉलेज पटना का थर्टी सेवेंथ रैंक है साइंस कॉलेजों के मामले में। ओके, हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय के वामपंथ उग्रवाद विभाग द्वारा जारी सूची के अनुसार बिहार के कितने जिले नक्सलवाद से मुक्त हो गए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जरूर ध्यान में रखना, गृह मंत्रालय का रिपोर्ट है। तो बिहार के छः जिले हैं जो नक्सलवाद से मुक्त हो गए हैं और अब दस जिले मात्र हैं जो नक्सलवाद से पीड़ित हैं, पहले सोलह थे। और उन छः जिलों का नाम क्या है? इसमें मुजफ्फरपुर, वैशाली, नालंदा, जहानाबाद, अरवल और पूर्वी चंपारण शामिल है। अब तक बिहार के सोलह जिले नक्सल प्रभावित थे जो अब दस हो गए हैं। बिहार सरकार द्वारा हाल ही में किस मोबाइल ऐप के माध्यम से कोरोना संबंधी सभी जानकारी यथा बेड की उपलब्धता और टेस्ट की जानकारी उपलब्ध कराई जा रही है? ये था संजीवनी ऐप। तो यहीं तक था, इसमें 116 क्वेश्चंस थे, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसको ज़रूर कर लेना। आपका करंट अफेयर का यहीं पर ख़त्म हो गया है और इसके अलावा जो सेट बाकी है ना, छः सेट, उसको मैं कल आपको करवा दूंगा। छः सेट यानी कि नब्बे क्वेश्चन है मात्र उसमें, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, उसको भी ज़रूर करना। और कल आपका ये स्पर्धा का पूरा बुक ही कंप्लीट हो जाएगा। और पूरा बुक का जो लोग पीडीएफ मांग रहे हैं तो वो संभव नहीं होता कुछ भी, मैं बैठ के पूरे बुक का क्या पीडीएफ फोटो खींच खींच के बनाता रहूँ, ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। मैंने जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है उसका पीडीएफ आपको फ्री में उपलब्ध करा ही रहा हूँ। ओके, तो थैंक यू सो मच.